नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक आपका ABHISHEK Tutorial पर स्वागत करता हूं। बिहार इंटर नामांकन 2020 के लिए बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। जी हां, स्पॉट एडमिशन की लिस्ट आज कॉलेज में जारी होगी, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। कॉलेज जाने से पहले कि आपको कैसे जाके कॉलेज में लिस्ट देखना है, क्या कॉलेज में लेकर जाना है, तो आपको पता सब कुछ वहाँ पे चलेगा। ठीक है, कल से एडमिशन शुरू होगा और डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लगेंगे एडमिशन में सब कुछ इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ चार दिन एडमिशन चलेगा और उसके बाद एडमिशन की प्रक्रिया खत्म हो जाएगी और कोई भी एडमिशन वहाँ पे अब इंटर का नहीं होगा। ये आखिरी मौका है, तो ये मौका मत छोड़ना। तो जल्दी से वीडियो को शेयर करो अपने सभी दोस्तों के साथ और लाइक करना मत भूलो। तो आइए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। पूरी वीडियो ध्यान से एक एक सेकेंड देखना, इसकी बिल्कुल मत करना।
डॉट नेट पे होगा आपके सभी मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी डॉट का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और सबमिट करने के तीन सेकंड के अंदर उसका वीडियो सॉल्यूशन पाओ। क्लास सिक्स से ट्वेल्व से लेकर NEET, I T, mains and advance के सभी डाउट का सफाया। दोस्तों, इसका एक और खासियत है, एक व्हाट्सएप नंबर दिया गया है आठ चार सौ चार सौ चार सौ, जहां पर आप अपने प्रॉब्लम को सबमिट कीजिए और तुरंत तीन सेकंड के अंदर वीडियो सॉल्यूशन पा सकेंगे। तो जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दिया गया है, आज ही डाउनलोड कीजिए डाउटनट ऐप को।
तो यहाँ देखिए बिल्कुल ध्यान से कि आपको जैसा कि पता है कि स्पॉट एडमिशन के आवेदन के लिए तेरह सितंबर तक आपको जो है ऑनलाइन कर कर जमा करना था कॉलेज में, ठीक है, कल तक जमा करना था, ठीक है। उसके बाद जमा करने के पश्चात सभी संबंधित संस्थान जो है चौदह सितंबर को स्पॉट एडमिशन की चयन सूची प्रकाशित करेंगे, यानी लिस्ट जो है वो कॉलेज में आपको प्रकाशित कर दिया जाएगा। ऑनलाइन नहीं, कॉलेज जाएंगे, जिस कॉलेज में आप जमा किए हैं या जिस स्कूल में आप जमा किए हैं वो स्कूल आपको जाना है। फिर जिन विद्यार्थियों का चयन हो चुका है स्पॉट एडमिशन में, यानी लिस्ट में नाम आ गया है, उनका नामांकन जो है पंद्रह से अट्ठारह सितंबर तक चलेगा, यानी पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, सिर्फ और सिर्फ चार दिन। उसके बाद सभी संस्थानों को जो विद्यार्थी का एडमिशन हो जाएगा बीस तारीख तक है वो आपको साइट पे अपडेट कर दिया जाएगा कि इनका इनका एडमिशन हो गया है। बीस तारीख को आपको जाकर चेक भी कर लेना है कि आपका दिखा रहा है या नहीं दिखाना है, ठीक है। उसके बाद देखिए कि आपको जो है यहाँ पे देखिए कि पूरी नामांकन समाप्त होने के बाद 21 सितंबर से O F S S site जो है वो बंद कर दिया जाएगा। तो अब नामांकन की प्रक्रिया तब आगे चलेगी नहीं, इसलिए O F S site website बंद हो जाएगा, फिर अगले साल ही खुलेगा। इसलिए ये आखिरी मौका है, उसके बाद आपको कोई भी मौका यहाँ पे नहीं मिलेगा, ठीक है। साफ साफ लिखा हुआ है कि ओ एफ एस एस के माध्यम से नामांकित विद्यार्थियों का निबंधन, ठीक है, किया जाएगा, जो कि वर्ष 2022 में बोर्ड परीक्षा देंगे। तो यहाँ पर यह भी जान लीजिए कि गर्मी का एग्जाम इस बार होगा नहीं और बारहवीं का ही एग्जाम होगा डायरेक्ट 2022 में, ठीक है। तो 2022 में आपका बारहवीं का एग्जाम होगा, तो आप लोग तैयारी जो करें वो बारहवीं का करें। इस पर Crash Course चलाया जा रहा है, तो Crash Course में ज़रूर शामिल हो जाएँ। ये मत सोचिए कि बहुत टाइम है, ये सोचोगे तो आपको नुकसान होगा और बाद में पछतावे के सिवा कोई रास्ता नहीं होगा। अब यहाँ पे ये बता दें कि आपको एडमिशन में क्या-क्या लेके जाना है। तो सबसे पहले अपना ओरिजिनल मार्कशीट लेके जाना। मैं बार-बार बोल रहा हूँ ओरिजिनल मार्कशीट, स्क्रूटनी वाला मार्कशीट आ गया है, आप ओरिजिनल मार्कशीट लेके जाएंगे। बिना ओरिजिनल मार्कशीट का एडमिशन नहीं होगा, आपको फिर वापस घर भेज दिया जाएगा, ठीक है। दूसरा चीज़, आपके पास जातीय आवासीय है तो जातीय आवासीय आय ये तो लेके ही जाना है। उसके बाद आधार कार्ड नंबर लेके जाना है, वो नहीं भी रहेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। लेकिन आपका मार्कशीट जो है वो ओरिजिनल होना चाहिए। साथ ही साथ एसएलसी आपका ओरिजिनल होना चाहिए। एसएलसी स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना है, विद्यालय प्रत्याग प्रमाण पत्र, ठीक है। ये सब चीज़ आप लेकर जाएंगे और फोटोकॉपी 2 से 3 करवा लेना, 6 पासपोर्ट साइज फ़ोटो लेके जाना। जब कॉलेज में जाना तो 6 पासपोर्ट साइज फ़ोटो लेके जाना, ठीक है। ये कल जाने की बात कर रहा हूँ मैं, 15 सितंबर को जो एडमिशन शुरू होगा उसके बारे में बता रहा हूँ। आज जो है सिर्फ आज जो लिस्ट देखने जाइएगा, जो आप ऑनलाइन किए हैं, जो पेज जमा किए हैं कॉलेज में, वो पेज लेकर जाना है, ठीक है। मैं बोला था कि एक जमा करना है और एक अपने पास रख लेना है, वो लेके जाइएगा, वहाँ दिखाइएगा, आपको पता चलेगा लिस्ट में नाम है या नहीं है। तो अभी सभी दोस्तों को बता दो कि कॉलेज जो 10-11 बजे जाएंगे, 10 बजे तो जाना नहीं, 11 बजे के बाद ही जाना, तो आप ये वीडियो देखकर जाएं तो वहाँ पर जाने पे कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। तो कल एडमिशन ज़रूर लें आप 15 सितंबर से 18 सितंबर तक। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.